हेलो बच्चों, आइए इस पर करते हैं जो हमसे बोल रहा है कि 0.49 ग्राम ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल के पूर्ण उदासीनीकरण के लिए 0.2 एम NaOH के विलयन के कितने आयतन की आवश्यकता होगी। अब बच्चों ये चीज़ ध्यान रखना, ये बहुत ही बढ़िया आपके पास क्वेश्चन होता है बच्चों। जब कभी भी हम लोग पूर्ण उदासीनीकरण की अभिक्रिया हमारे पास होती है, जब कभी भी हमारे पास बच्चों पूर्ण उदासीनीकरण की कोई भी अभिक्रिया होती है तो आप ये ध्यान रखना बच्चों, उसमें हमारे पास जो ग्राम तुल्यांक होता है बच्चों, जो आपके पास ग्राम तुल्यांक होगा, जो भी आपके पास बच्चों ग्राम तुल्यांक होता है आपके पास अम्ल का, वो आपका बराबर होता है ग्राम तुल्यांक क्षार का। वो आपका बराबर हमारे पास होता है बच्चों ग्राम तुल्यांक जो भी आपके पास क्षार का होगा, दोनों बराबर होगा। अब ग्राम तुल्यांक आप निकालते कैसे बच्चों, ये निकालने के बहुत फॉर्मूले होते हैं। एक आपके पास होता है बच्चों हमारे पास भार डिवाइड बाय तुल्यांक भार। आप याद रखना बच्चों अकॉर्डिंग टू सिचुएशन आप यूज़ करोगे। एक आपके पास होता है बच्चों भार डिवाइड बाय तुल्यांक भार, एक आपके पास होता है बच्चों नॉर्मेलिटी इनटू वॉल्यूम, और एक आपके पास हमारे पास बच्चों एक इसका और फॉर्मूला होता है निकालने का, वो होता है number of mole into N factor. अब जैसा क्वेश्चन में जो भी कंडीशन होगी बच्चों वो आप ध्यान रखो। जैसे यहाँ पे पर अम्ल है तो अम्ल के लिए बच्चों उसने हमें भार दिया हुआ है, तो और आर्थोफॉस्फोरिक अम्ल है बच्चों, ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल हमारे पास बच्चों S three P O four आपके पास होता है बच्चों। तो ग्राम तुल्यांक हम यहाँ पे वो वाला यूज़ करेंगे बच्चों, भार डिवाइड बाय तुल्यांक भार। तो यहाँ पे हम लोग बच्चों क्योंकि इसका भार दिया है तो यहाँ पे हम यही वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। और क्षार के लिए उसने बच्चों मोलरता दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप बच्चों मोलरता इंटू एन फैक्टर, देखो नॉर्मेलिटी होती है तो नॉर्मेलिटी क्या होती है बच्चों, molarity into N factor into volume, तो आप यही यूज़ करो। तो मोलरता आपके पास जीरो पॉइंट टू है into N factor N A H के लिए वन हो जाएगा। वैसे भी इसके मोलरता और नॉर्मलता दोनों बराबर होगा क्योंकि एन ए एच के लिए एन फैक्टर हमारे पास बच्चों वन होता है, तो ये आपके पास वन हो जाएगा। वॉल्यूम आपके पास बच्चों हमें कितना है ये हमें निकालना है, एम एल में होगा तो इससे मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड करना था। और भार आपके पास यहाँ पे जीरो पॉइंट फोर नाइन है। और ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल बच्चों हमारे पास क्या होता है, इसका फॉर्मूला आपके पास होता है बच्चों S three P O four, तो सोलह चौको चौंसठ, चौंसठ आपके पास ये सिक्सटी फोर हो जाएगा, ये आपका थर्टी वन हो जाएगा, प्लस आपके पास तीन, तो चार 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 तीन सात एक आठ, नाइन्टी एट, और नाइन्टी एट डिवाइड बाय तीन बच्चों आपके पास हमारे पास इसका एन फैक्टर आएगा, क्योंकि तुल्यांक भार क्या होता है, मोलर भार डिवाइड बाय एन फैक्टर। तो ये बच्चों आपके पास हमारे पास यहाँ पे आपकी इक्वेशंस आपकी अपनी बन चुकी है, इसका यूज़ करके हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था, वॉल्यूम निकल के आता। अब इसको जब सॉल्व करोगे बच्चों तो ऑब्वियस पता है ये हज़ार का मल्टीप्लाई करोगे तो ये चार सौ नब्बे बन जाएगा, और अंठानवे करोगे बच्चों तो ये इसको हज़ार से मल्टीप्लाई कर दो तो ये आपका फोर नाइन्टी इंटू थ्री और डिवाइड में बच्चों आपके पास हमारे पास नाइन्टी एट इंटू और ये ज़ीरो पॉइंट टू आपके पास है बच्चों। तो ये अंठानवे देखो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो नाइन्टी एट ये आपके पास one by two, one by twenty हो जाएगा, नहीं वन बाई ट्वेंटी क्यों होगा, नाइन्टी एट का आपके पास ये बच्चों हमारे पास ऑलमोस्ट फाइव टाइम्स चला जाएगा ना, अंठानवे इंटू करोगे तो ये आपके पास फाइव टाइम चला जाएगा, ये आपके पास फाइव हो जाएगा बच्चों।
उसके बाद हमारे पास बच्चों आपके पास four ninety divide by ninety eight, तो ये आपके पास पाँच हो जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह और डिवाइड बाय आपके पास यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टू है, तो पंद्रह डेढ़ सौ दो, तो सेवेंटी फाइव एम एल के आसपास बच्चों हमारे पास ये आंसर आपके पास निकल के आ रहा है सॉल्व करने पे। तो आई होप इस क्वेश्चन का सही आपके पास सेवेंटी फाइव एम एल, क्योंकि इसको जब सिंप्लीफाई करोगे तो ये वॉल्यूम निकल के आता, ये आपके पास पंद्रह और आपके पास दो बड़े दस, मतलब ये ऊपर चला जाता, ये पाँच होता पचहत्तर, तो पचहत्तर एम एल आपके पास आता। तो आई होप आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। इस क्वेश्चन का सही जवाब आपके पास सेवेंटी फाइव एम एल हो जाएगा। और कैसे हमने सॉल्व किया, पूर्ण उदासीकरण की अभिक्रिया में ग्राम तुल्यांक बराबर होता है, तो अम्ल और क्षार का बराबर होता, और जैसा सिचुएशन होता है बच्चों उनमें से वो वाला फॉर्मूला आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। ग्राम तुल्यांक निकालने के हमारे पास कई सारे फॉर्मूले होते हैं। Thank you.